studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे multi level marketing pyramid scheme के बारे में। देखिए अभी आपने देखा होगा कि कुछ कुछ डिबेट हो रहा है दो लोगों के बीच में, मैं उसके अंदर नहीं जा रहा हूं, लेकिन यहां पर एक खबर सामने आई है और खबर यह है कि पिछले पांच सालों में अगर आप देखोगे तो जो मल्टी लेवल पिरामिड स्कीम होता है, डोंट वरी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सारे के सारे मल्टी लेवल मार्केटिंग जो स्कीम्स होती हैं वो वो इलीगल होते हैं, ऐसा नहीं है। मैं आपको डिफरेंस आगे बताऊंगा। लेकिन क्या हुआ है कि यहां पर जो पिरामिड स्कीम है जो इलीगल तरीके से की जाती हैं और ओवरऑल अगर हम देखें इसके अंदर बहुत तेजी से बढ़ोतरी हुई है। पिछले पांच सालों में सबसे ज्यादा हाईएस्ट इस तरह के पिरामिड स्कीम देखने को मिलेंगे और इसी के बारे में हम डिटेल से जानेंगे एग्जैक्टली हो क्या रहा है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं आज से ही हमारा जो UPSC का बैच है फॉर फाउंडेशन, मतलब कि प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको कराया जाएगा। टेस्ट सीरीज हो गया, पर्सनल मेंटर हो गया, वो अलॉट किया जाता है ताकि कोई डाउट हो तो आप क्लियर कर सको। ये सब कुछ आपको मिल जाएगा हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर, या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाइए और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं तो वो आप ले सकते हैं एसआईपी प्लस वाला बैच, इससे आपके प्रीलिम्स 2024 का क्रैक कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले ये MLM that is multi level marketing scheme क्या होता है और ये पिरामिड स्कीम क्या होता है, इसको थोड़ा सा समझना जरूरी है। देखिए जब मैं बात करता हूं ना मल्टी लेवल मार्केटिंग की, मतलब कि इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कई लेवल्स देखने को मिलते हैं, मतलब मल्टी लेवल्स देखने को मिलते हैं, राइट। तो यहां पर ये एक तरह की सेल्स स्ट्रैटेजी होती है जहां पर पिरामिड शेप्ड कमीशन सिस्टम जो है लाया जाता है किसी प्रोडक्ट के लिए या फिर किसी सर्विस के लिए। देखो क्या होता है ना कि कई सारे जेन्युइन चीजें होती हैं, जैसे आपने एमवे का नाम सुना होगा। इनफैक्ट मैं आपको एक और एग्जांपल बताऊं तो जैसे टपरवेयर हो गया, जो डब्बे आते हैं, राइट। तो ये जो सारी चीजें होती हैं उसमें अक्सर आपको मल्टी लेवल मार्केटिंग देखने को मिलता है। घर घर महिलाओं को जो है उसमें यहाँ पर एक तरह से आ, उनको दिया गया है कि अगर आप सामान बेचते हो तो आपको कुछ उसमें कमीशन मिल जाएगा, जैसे टपरवेयर हो गया, एमवे हो गया। तो यहाँ पर क्या होता है कि इसमें सबसे टॉप पर कोई होता है, उसके नीचे यहाँ पर दो अपॉइंट करते हैं, फिर वो जो पर्सन है उसके नीचे दो अपॉइंट करता है। इस तरह से चीजें चला करती हैं और पूरे पूरे देश भर में, पूरे रीजन में आपको इसका पूरा नेटवर्क देखने को मिलेगा। तो ये इसको आप नेटवर्क मार्केटिंग और रेफरल मार्केटिंग भी कह सकते हैं। तो यहां पर आपको जो एक इंपॉर्टेंट चीज समझने वाली है कि अगर मल्टी लेवल मार्केटिंग में अगर कोई प्रोडक्ट है, कोई जेन्युइन चीज है, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया टपरवेयर का, ठीक है, उसमें डब्बा है, आप बेच रहे हो, एक डब्बा है जिसकी कीमत सौ रुपये है, डेढ़ सौ रुपये या फिर ढाई सौ, पाँच सौ, जितने भी है, ठीक है, तो वो आप एग्जैक्टली बेच रहे हो और लोग उसको खरीद रहे हैं, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जब भी कोई सेल्स पर्सन है, जैसे ये इंश्योरेंस की तरह हो गया, कोई इंश्योरेंस आपने एजेंट देखा होगा ना, एल आई सी इंश्योरेंस एजेंट, वो भी तो एक तरह से यहाँ पर कई लोगों को दिया हुआ है उसका काम, तो लोग उसको बेचते हैं और उसका बीच का जो थोड़ा कमीशन होता है वो उनके पास आ जाता है उनके सर्विस प्रोवाइड करने के लिए। तो वहां तक तो चीजें ठीक हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, ये जो मल्टी लेवल मार्केटिंग होती है उसके कई सारे ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि इलीगल पिरामिड स्कीम में भी आपको देखने को मिलते हैं और इसी वजह से सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है। जो मेन डिफरेंस है मल्टी लेवल मार्केटिंग में वो ये है कि जो, जो जेन्युइन चीज है वो आपका सेल्स के ऊपर फोकस करता है कि उनको एक प्रोडक्ट बेचना है, लेकिन जो पिरामिड स्कीम होता है, जो इलीगल पिरामिड स्कीम होता है, वो एक तरह से रिक्रूटमेंट पर फोकस करता है। वहां पर यह फोकस किया जाता है कि कितने लोगों को और जोड़ा जा सके। तो आपको, आपको मैं एक तरह से समझाता हूं, जैसे कि मान लीजिए यहां पर ऊपर एक पर्सन है और I am sure कि आप में से जो लोग ये वीडियो देख रहे हो ना, आपके सामने भी कभी ना कभी आपके लाइफ में कोई ना कोई बंदा आया होगा और आपको बोला होगा, चाहे एडवर्टीजमेंट के थ्रू या फिर डायरेक्टली आपसे कॉन्टैक्ट करके कि ये कंपनी है, ये ज्वाइन कर लो और अपने नीचे दो और लोगों को बैठा लो, वो दो लोगों को बोलो, वो नीचे और दो लोगों को बैठाएं। इस तरह करते करते एक चेन बन जाता है। तो जितने ज्यादा लोग अपने अंडर लेके आओगे उतना ज्यादा तुमको कमीशन मिलता जाएगा। तो आपको लगेगा हाँ ये तो ठीक है, क्योंकि मुझे याद है <laughs> दोस्तों, इनफैक्ट क्लास इलेवेंथ का मतलब करीब दस पंद्रह साल पहले जब इसकी शुरुआत वगैरह हो रही थी और काफ़ी लोग इसकी चर्चा कर रहे थे तो काफ़ी तेजी से था। इनफैक्ट मुझे याद है आईपीएल वगैरह के समय एक इसी तरह का इलीगल स्कीम था, मुझे एग्जैक्ट नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन उसका एड भी आ रहा था आईपीएल के समय। मैं दस पंद्रह साल पहले की बात कर रहा हूँ, दस पंद्रह साल पहले। तो उस समय कुछ लोग मुझे भी अप्रोच कर रहे थे कि यहाँ पर ये एक तरह से बिजनेस बना लिया था कि अपने नीचे लोगों को अपॉइंट करो, और अपॉइंट करने के लिए क्या है कि जब आप इसको ज्वाइन करते हो तो आपको कुछ फी पेमेंट करनी पड़ती है, राइट। तो वहां पर क्या होता है, जो भी नए बंदे जुड़ते जाते हैं उसमें जो जो पैसा सामने आता है उसी की तरह पीछे जो लोग ऑलरेडी हैं उनको पैसा उसका कुछ पार्ट मिल जाता है। जैसे आप देख सकते हो, ऐसे करते करते आप सोच के देखिए नीचे कितने सारे लोग हो जाएंगे। तो इसमें होता क्या है कि जो ऊपर वाले लोग हैं, जो ऊपर टॉप में कुछ लोग हैं, उनको तो प्रॉफिट हो जाता है, और बाद में नीचे जिन लोगों ने ज्वाइन किया, अब ये ये जो पूरा पिरामिड है, नीचे जो बेस है वो इतना ज्यादा भर गया है कि लोग वहां से कमा ही नहीं सकते, क्योंकि और नीचे जुड़ने की वो प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है। और इसी वजह से क्या होता है कि यहां पर ज्यादातर जो नीचे वाले लोग हैं जिन्होंने बहुत भारी भरकम पैसा लगाया है वो अपना सारा पैसा लूज कर जाते हैं। क्वेश्चन यहां पर यह भी है कि आखिरकार ये स्कीम्स एग्जिस्ट कैसे करती हैं हमारे देश भर में। इसका मेन कारण एक देखिए, कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉज में कुछ लूप होल्स हैं, यहां पर इसी का फायदा ये लोग उठाते हैं। और मैंने आपको बताया ना, यहां पर जेन्युइन चीजें भी चलती हैं और उसी की वजह से उसमें कुछ लोग लूप होल्स निकाल लेते हैं और इसका फायदा उठाने लगते हैं। और इसके साथ साथ मेन प्रॉब्लम यह भी है कि अगर मान लीजिए किसी देश में कहीं पर अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह की समस्या है, लोगों को नौकरी नहीं मिल रही, तो लोग लोगों को पैसे की आवश्यकता है, वो लोग कहीं ना कहीं उनको एक होप दिख जाता है कि हाँ अगर मैं कुछ इस तरह का स्कीम ज्वाइन कर लूं तो मेरी कुछ कमाई हो जाएगी। तो ज़्यादातर ये लोग क्या करते हैं, जो लो इनकम ग्रुप्स हैं उनको कहीं ना कहीं टारगेट करने की कोशिश करते हैं और इसलिए उस चक्कर में बहुत सारे लोग आ जाते हैं और अपना पैसा जो है वो लूज कर जाते हैं। खैर, अब देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, खबर क्या है। मैं आपको बता दूं, यहां पर एक कंसल्टेंसी एजेंसी है, फर्म है जिसका नाम है स्ट्रैटेजी India, जो इस तरह की स्कीम्स वगैरह को देखती रहती है, ट्रैक करती रहती है कि देश में कितने हो रहे हैं, क्या हो रहा है, डायरेक्ट सेलिंग से रिलेटेड चीजें क्या चल रही हैं, रिसर्च ये लोग करते हैं। तो इनके द्वारा रिपोर्ट दिया गया और कहा गया है कि 2023 में पिछले पांच सालों में सबसे ज्यादा सर्ज देखने को मिला है इस तरह के स्कीम्स में। जैसे कि आप देख सकते हो आंकड़ा जो है 2018 से लेकर, मतलब ये जो इलीगल पिरामिड स्कीम्स होती है ना, जहां पर लोगों को फंसाया जाता है इलीगल तरीके से, तो ये आप देख सकते हो 2018 में दो सौ टू सेवेंटी नाइन स्कीम्स इस तरह की आई थी। फिर 2019 में आप देख सकते हैं 387, 326, 372 और 285, और इस साल अभी तक, अब ये पूरा ईयर एंड भी नहीं हुआ है, और 402 स्कीम्स ऑलरेडी नई, मैं नए स्कीम्स की बात कर रहा हूं, वो लॉन्च हो चुके हैं। मतलब आप समझिए, अगर इतने सारे स्कीम्स लॉन्च हो रहे हैं, मतलब कि लोग इसके अंदर जुड़ रहे होंगे और लोगों का पैसा इसमें जा रहा होगा। और बहुत से लोग क्या करते हैं कि कंप्लेन भी नहीं दर्ज करते, उनको लगता है कि उनकी बदनामी होगी कि वो इस इस तरह की चीज़ों में फंस चुके हैं। तो इसकी वजह से ये लगातार पनपता रहता है हमारे सोसाइटी के अंदर, हमारे इकोनॉमी के अंदर। इनफैक्ट जो स्ट्रैटेजी India है, जो ग्रुप है, इन्होंने यहाँ पर बताया भी है कि कुछ स्कीम्स का नाम बताया, जैसे मिशन ग्रीन India हो गया, जीवन दान हो गया, धान धन वृद्धि हो गया, इस तरह के कई सारे ऐसे स्कीम्स हैं जो कि इलीगल तरीके से ऑपरेट कर रहे हैं। शॉकिंगली यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि अभी प्रेजेंट में अगर आप देखोगे टोटल नंबर इनका तो 4000 से भी ज्यादा है। सोच के देखिए, 4000 से ज्यादा स्कीम इस समय ऑपरेट कर रहे हैं देश में और लोगों की गाढ़ी कमाई इसके अंदर जा रही है। और इसके साथ साथ प्रॉब्लम यह भी होता है कि इस तरह के एंटिटीज को ट्रैक करना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि या तो कभी इनका वेबसाइट फंक्शन नहीं करता है, या तो इनका कोई ऑफलाइन एड्रेस नहीं है, और ये गुप्त जगह से अलग-अलग जगह से ये लोग काम करते रहते हैं, इसलिए इनको ट्रैक करना भी काफी मुश्किल हो जाता है। और इसी की वजह से यहां पर सजेस्ट किया जा रहा है कि हमें स्ट्रॉन्गर लॉज की जरूरत है। यहां पर जो प्रांजल डैनियल हैं, जो चीफ स्ट्रैटेजिस्ट हैं स्ट्रैटेजी India पे, उन्होंने एम्फेसाइज किया कि जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स हैं उसको हमें और ज्यादा सख्त बनाना पड़ेगा, जो लूप होल्स वगैरह हैं उसको हटाना पड़ेगा। उन्होंने यहां पर बताया कि कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है, केंद्र सरकार है, उनको सेंट्रल कमेटी एक बना देनी चाहिए ताकि इस तरह के जितने स्कीम्स होते हैं ना उनको वो ट्रैक करते रहें। और एक्चुअली कई बार ये होता है कि ये स्कीम जो है वो आपको झांसा देते हैं, कहते हैं कि आप थोड़ा सा पैसा लगाइए और रिस्क बहुत कम है और आपको प्रॉफिट बहुत होगा। क्योंकि ये जो अब, अब जब आप पूछते हो कि ये पैसा आप कहाँ लगाओगे, कैसे प्रॉफिट होगा, तो कहा जाता है कि देखिए हम कई जगह फॉरेक्स ट्रेडिंग करेंगे, शेयर्स में लगाएंगे या फिर क्रिप्टो करेंसी में लगाएंगे, एनएफटी में लगाएंगे, इससे हमें बहुत सारा प्रॉफिट होगा और उसका बड़ा प्रॉफिट आपको मिलेगा। और इस तरह के स्कीम्स को कहीं ना कहीं हमें ट्रैक करने की जरूरत है, ऐसे यहां पर बताया जा रहा है, तभी हम इसको टैकल कर पाएंगे। ऑल्दो मैं आपको बता दूं, मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर्स अफेयर्स ने कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो डायरेक्ट सेलिंग रूल्स है 2021 का, उसमें यहां पर चेंजेस भी किए थे और उसमें डिस्टिंग्विश भी किया था कि जो पिरामिड स्कीम होता है और जो लेजिटिमेट स्कीम होता है उसमें क्लैरिटी लाने की कोशिश की थी। इनफैक्ट मिनिस्ट्री ने यह भी कहा था कि ये जो फ्रेज है ना ऑलरेडी लॉ के अंदर, through a network of sellers, जो पिरामिड स्कीम्स होते हैं, एमएलएम प्लेयर्स होते हैं जिसमें, उसके अंदर ये पहले लिखा हुआ था लॉ में through a network of seller, ठीक है, इसको बदल कर चेंज कर दिया गया और बोला गया अब ये नहीं होगा, that is directly selling through a network of seller. इस तरह के कुछ थोड़ी बहुत चीजें की गई, लेकिन अभी भी यहां पर बहुत सारे एग्जीक्यूटिव्स का मानना है कि हमें और ज्यादा इसमें लूप होल्स हटाने की जरूरत है, तभी हम इस तरह की चीजों को टैकल कर पाएंगे। इसके साथ साथ यहां पर आप देख सकते हो कई एग्जीक्यूटिव्स का यह भी कहना है, इनफैक्ट विवेक कोटक जो हैं, जो कि जुड़े हुए हैं कई कंपनी से, एमवे, टपरवेयर, उन सबसे, उनका भी यहां पर यह कहना है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में हमें बदलाव लाने की जरूरत है, एडिशनल क्लैरिटी लाने की जरूरत है। अदरवाइज क्या होगा, जो लेजिटिमेट बिजनेस है वो यहां पर सफर करते हैं, जो जैसे एमवे वगैरह जो लेजिटिमेट बिजनेस है उस पर भी लोग शक करने लगते हैं कि ये भी तो कहीं फ्रॉड वाला है तो स्कीम नहीं है। अब लास्ट में यहां पर क्वेश्चन ये भी है कि आप इसको अवॉइड कैसे कर सकते हैं, कैसे इससे बच सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है लोग काफी पढ़े लिखे होते हैं उसके बावजूद भी इस तरह के स्कीम्स में फंस जाते हैं। तो यहां पर तीन चार चीजों का आपको ध्यान रखना होता है। सबसे पहला है आपको रिसर्च बिफोर इन्वेस्टिंग, मतलब आप कहीं पर भी अगर इन्वेस्ट करो थोड़ा सा भी रुपए, तो आप उसके बारे में थोड़ा सा रिसर्च करिए, देखिए, ढूंढिए, रिव्यूज को देखिए। कई बार रिव्यूज गलत तरीके से भी दे दिए जाते हैं, फेक रिव्यूज होते हैं। उसके बाद आपको कंपनी का हिस्ट्री वगैरह भी थोड़ा चेक करना होता है। और सबसे बड़ी बात है इसमें वो है बिजनेस मॉडल। आपको यह देखना चाहिए कोई भी कंपनी हो, क्या उसके पास एक प्रॉपर रेवेन्यू स्ट्रीम है कि नहीं है, क्या वो कोई प्रोडक्ट या फिर जेन्युइन सर्विस सेल कर रहा है कि नहीं। वो बस आपको ये बोल रहा है कि अपने नीचे दो बंदे जोड़ दो, पांच बंदे जोड़ दो और उससे आपको पैसा मिल जाएगा, तो वो तो कोई बिजनेस नहीं हुआ ना। एक प्रॉपर प्रोडक्ट होना चाहिए, गुड्स होना चाहिए, कोई सर्विस होनी चाहिए लेजिटिमेट, राइट, ये होना होता है। उसके बाद आपको देखना होता है कि कई बार इस तरह की स्कीम्स में बोला जाता है कि इसमें आपको बहुत हाई रिटर्न है और रिस्क बहुत कम है, तो उसमें भी आपको बचना है, आपको ध्यान रखना है। क्या है, कोई भी चीज हो, अक्सर हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी जहां पर हाई रिस्क है वहां पर आपको तभी हाई रिटर्न मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप हाई रिटर्न कह दोगे और आपको रिस्क जो है एकदम कम है, ऐसा होता नहीं है। चाहे आप शेयर मार्केट देख लो, कहीं पर भी देख लो। फिर इसके साथ साथ खुद को भी एजुकेट करना, जब आप इन सारे कॉमन स्कैम्स के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे, तो अपने आप, आप आपके में थोड़ा सा चीजें आ जाएंगी कि हाँ ये कौन सी स्कीम जेन्युइन है और कौन सी नहीं है। और अल्टीमेटली अगर आपको कोई डाउट होता है तो डेफिनेटली अपने कोई फाइनेंशियल एडवाइजर कहीं पे कुछ जो है इसे पूछताछ करिए, जानिए, लोगों से बात करिए कि क्या ये ठीक है कि नहीं, तब आपका डिसीजन होना चाहिए। तो I hope दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से ये जो खबर आ रही थी इसके बारे में, और काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है, डिस्कशन भी हो रहे हैं, लोग सोशल मीडिया से लेकर मैं देख रहा था काफ़ी चर्चा कर रहे हैं, मैं जस्ट उसके बारे में आपको बताना चाहता था। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which public sector giant issued world's first Indian green masala bond? आपको बताना है। मसाला बॉन्ड मैं आपको बता दूं, जो भारत की कंपनीज होती हैं जो विदेशों में यहां पर बॉन्ड इशू करती हैं उसको मसाला बॉन्ड कहते हैं। तो भारत की कौन सी पब्लिक सेक्टर कंपनी थी जिसने ये जारी किया था? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, आज से ही हमारा जो जीएस फाउंडेशन बैच है UPSC के लिए, जिसमें फुल प्रिपरेशन कराई जाती है, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं by using the code ANKITLIVE, ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।